इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि phonepe में कैसे हम default account सेट कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम के के है और आप देख रहे हैं KK HindiGyan यूट्यूब चैनल। और आगे बढ़ते हैं और हम सीखते हैं कि phonepe में कैसे हम default account सेट कर सकते हैं। तो phonepe में जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपको जाना है माई मनी, जो बॉटम में जो ऑप्शन है माई मनी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बात बता देता हूँ कि default account सेट करने का क्या मतलब होता है phonepe में। default account सेट करने का मतलब ये होता है कि जैसे phonepe के वॉलेट में आपको पैसा आया है, राइट, और उसको आप विड्रॉ करना चाहते हैं, राइट। तो विड्रॉ करने का मतलब होता है कि phonepe के वॉलेट से आप किसी अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, राइट। तो default account आप जो सेट कर देंगे तो क्या होगा कि आपका मनी विड्रॉ होकर उसी अकाउंट में चला जाएगा। यदि आप शॉपिंग करते हैं phonepe से, राइट, तो हो सकता है कि आपने एक से ज़्यादा अकाउंट ऐड कर रखा होगा, तो मनी किस बैंक अकाउंट से डिडक्ट होना चाहिए। आप यदि अकाउंट सेलेक्ट नहीं करते हो एक्सप्लिसिटली सो तो, तो आप एक्सप्लिसिटली बैंक अकाउंट सेलेक्ट नहीं करते हो तो जो अभी अकाउंट को आपने default account सेट कर रखा है उससे मनी डिडक्ट हो जाएगा। आप शॉपिंग करते हो तो या मनी किसी को ट्रांसफ़र करते हो तो हर केसेस में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम default bank account सेट कर सकते हैं अपने phonepe में, phonepe यूपीआई में। तो इसके लिए आपको माई मनी है जो बॉटम है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही माई मनी पे आप क्लिक करेंगे तो ऊपर पेमेंट मेथड्स होगा, जिसमें तीन मेथड होगा, bank accounts, debit cards, credit cards. तो आपको क्लिक करना है बैंक अकाउंट्स, जिसके ऊपर लिखा हुआ यूपीआई। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ, तो यहाँ आपके जितने भी बैंक्स अभी तक आपने ऐड किए होंगे, bank details, debit card, credit card या इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू जो भी आपने बैंक डिटेल्स ऐड किए होंगे, सभी बैंक अकाउंट का डिटेल यहाँ पर दिखेगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने अभी आईसीआईसीआई को, को मैंने default account डिक्लेयर कर रखा है। यहाँ चेक बॉक्स आप देख सकते हो, यहाँ पर ग्रीन कलर का चेक बॉक्स है, राइट, रेडियो बटन है तो ग्रीन टिक मार्क दिखा रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा पहला बैंक है एचडीएफसी, उसको मैं default account डिक्लेयर करने का, तो क्या करूँगा, ये रेडियो बटन उस पर टिक करूँगा। जैसे टिक करने की कोशिश किया तो एक मैसेज, एक पॉपअप आया जो बोलता are you sure you want to change your default bank account, तो आपको यस या नो पे क्लिक करना है, तो मैं यस कर देता हूँ। तो अब मेरा जो default account हो गया वो एचडीएफसी बैंक हो गया। तो जब भी मैं किसी, किसी को पैसा ट्रांसफ़र करूँगा और बैंक अकाउंट एक्सप्लिसिटली सेलेक्ट नहीं कर सकता करता हूँ तो इससे मनी डिडक्ट हो जाएगा। और एक्सप्लिसिटली मैं इसे सेलेक्ट कर भी सकता हूँ कि मेरे को जो आईसीआईसीआई है उससे भी डिडक्ट हो, लेकिन नहीं करता हूँ सेलेक्ट तो ऑटोमेटिकली पैसे डिडक्ट हो जाएंगे एचडीएफसी से, क्योंकि default account मैंने सेट कर रखा है। इसी तरह मनी विड्रॉ करता हूँ phonepe से, तो मनी विड्रॉ होने के बाद जो, जो आ, मेरा जो एचडीएफसी बैंक है उसमें डिपॉजिट हो जाएगा, मतलब मनी ट्रांसफ़र होगा तो एचडीएफसी में जाएगा। तो इसका मतलब ये होता है कि default account सेट करने का। तो आपने देखा कि कितनी आसानी से किसी भी बैंक डिटेल को, किसी भी बैंक को हम एज ए default account हम phonepe में बना सकते हैं। ठीक है, तो आशा है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और KK HindiGyan यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.